Hello Everyone, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज बनाएंगे हम anda palak curry, यानी कि अंडा पालक लहसुनी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और टेस्टी के साथ साथ ये हेल्थी भी है। विंटर्स में ना palak का एक अपना ही मज़ा होता है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। तो चलिए जी, टाइम वेस्ट नहीं करते, बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले मैंने यहाँ पानी को बॉईल कर लिया है और बॉईल पानी में मैं यहाँ palak ऐड कर दूँगी। यहाँ मैंने 500 ग्राम palak लिया है, जिसको मैंने 3 से 4 बार बहुत ही अच्छे से वॉश कर लिया था, क्योंकि palak में बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी होती है तो उसे अच्छे से वॉश करना बहुत ज़रूरी है। अब यहाँ गैस को बंद कर दिया है और 10 से 15 मिनट के लिए palak को ऐसे ही छोड़ देंगे। फिर उसके बाद हम इसे ठंडे पानी में भिगोकर इसको पीस लेंगे। यहाँ मैंने 7 अंडे लिए हैं जिनको मैंने बॉईल कर लिया है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले ना अंडों में कट लगा देना। आप चाहे नाइफ़ से करें या फिर फॉक से करें। ऐसे करने से क्या होगा, जब आप इसमें हल्दी, नमक, मिर्च ऐड करेंगे ना, वो अंदर तक जाएगा और इसका टेस्ट ना बढ़ जाता है। तो यहाँ आधा चम्मच से कम नमक, आधा चम्मच से ज़्यादा हल्दी और मैंने मिर्चें ऐड कर दी है। अब बहुत ही अच्छे से ना हम अपने अंडों पे इसको लगा लेते हैं। वहाँ palak जो है वो ठंडा हो चुका था, तो बस हमें इसे मिक्सी जार में जो है इसको ट्रांसफ़र कर देना है और इसको एकदम फाइन हमको ना यहाँ पीस लेना है। इसमें अच्छा पानी हमें ऐड नहीं करना है। तो देखिए जी, palak भी हमारा पिस चुका है। चलिए जी, इसको हम ट्रांसफ़र कर देते हैं बॉल में। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो आप इस रेसिपी को ना एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ना मज़ा आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ऑयल जो है वो बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका था। तो यहाँ पे अंडों को हमें कर लेना है फ्राई। तो हम सारे अंडे इसमें एक एक करके ऐड कर देंगे और इसको इस तरह से ना हम फ्राई कर लेंगे। आप चाहें इसे डीप फ्राई कर सकते हैं, शैलो फ्राई कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो वैसा कर लीजिए। और इस पर एक अच्छा कलर आने तक ना आपको अंडों को ना फ्राई कर लेना है। तो बस देखिए अंडे यहाँ हमारे फ्राई हो चुके हैं। अब इन्हें ऑयल से हम ना बाहर निकाल लेते हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं अंडे जब हम इस तरह से फ्राई करके ऐड करते हैं। तो चलिए जी, अंडे भी हमारे फ्राई हो चुके हैं। यहाँ मैंने ऑयल ले लिया है, हाफ कप ऑयल लिया है मैंने। अब इसमें आधा चम्मच सबसे पहले हमें ज़ीरा ऐड कर देना है और साथ में ऐड कर देंगे हम 2 तेज़पात के पत्ते और 2 यहाँ पे मैं ना ये सूखी मिर्ची ऐड कर रही हूँ, लाल वाली। अब इसे क्रैकल होने देते हैं 30 से 40 सेकंड तक। आप इसे ऐसे ही छोड़ दें चलाते हुए। अब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो यहाँ पे मैंने आधा कप प्याज ली है, यानी कि एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने ऑमलेट कट करके वो ऐड की है। अब आपको इसको कर लेना है हाई फ्लेम पे फ्राई, यानी कि आपको यहाँ क्या करना है, प्याज का कलर चेंज कर लेना है, बिल्कुल ब्राउन नहीं करना है।
तो चलिए चलाते हुए इसे हम फ्राई कर लेते हैं। देखिए आपको इस तरह से प्याज का कलर आपको रखना है। अब इसमें हम ऐड कर देंगे भर के एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, यानी कि आधा चम्मच लहसुन और आधा ही चम्मच हम अदरक का पेस्ट ऐड करेंगे और इसको अच्छे से हम भून लेंगे। एक से डेढ़ मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। जब आप मसालों को अच्छे से भूनते हैं ना तो फिर जो है हमारी ग्रेवी ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो चलिए इसको भी हमें बहुत ही अच्छे से ना भून लेना है। तो यहाँ देखिए लहसुन अदरक जो है वो हमारा बहुत ही अच्छे से भुन चुका है। एक चम्मच हम इसमें लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे, साथ में हम इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। तो यहाँ मैं डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो नमक आप यहाँ पे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करिएगा, जितना आपको पसंद है आप खाते हैं उतना नमक ऐड करिएगा। और थोड़ा सा ये भी ध्यान रखिएगा कि आपने अंडों में भी नमक ऐड किया है। आधा चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर देंगे। अब आपको इसे बहुत अच्छे से भून लेना है। तो इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड करिए और फिर आप इसको भूनिए, यानी कि थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके आप इसको अच्छे से भूनिए ताकि आपके जो मसाले हैं वो जल ना जाए। और जब तक आपके मसालों में से एक अच्छी सी खुशबू ना आ जाए आप इसे जब तक भून लीजिएगा। मसालों का बहुत ही अच्छे से भूनना ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि जितने अच्छे से हमारे मसाले भुने होंगे उतना ही अच्छा हमारा टेस्ट होगा। तो देखिए जी मैं इसको लगातार चलाते हुए यहाँ पे भून रही हूँ, तो आप इसको बहुत ही अच्छे से भून लीजिएगा। तो देखिए यहाँ हमारा जो है मसाला अच्छे से भून चुका है। अब हमें इसमें ऐड कर देना है टमाटर। तो यहाँ मैंने एक टमाटर को इस तरह से कट कर लिया है, इसे भी ऑमलेट कट किया है और टमाटर के सॉफ्ट होने तक ना हमें इसे यहाँ भून लेना है। तो देखिए टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे कर्ड। तो यहाँ मैंने हाफ कप कर्ड ऐड किया है। अगर मैं इसे चमचे से बात करूँ ना तो छः से चार सात चम्मच थे वो मैंने ऐड किया है। जब आप इसमें दही ऐड करें तो गैस की फ्लेम को लो कर दें, फिर आप इसमें दही ऐड करें। तो दही ऐड करके भी ना आपको इसे अच्छे से भून लेना है, यानी कि दोबारा से ऑयल आपका सेपरेट ना हो जाए, आपको तब तक इसको ना भून लेना है। तो देखिए जी यहाँ पे ऑयल जो है ना हमारा अच्छे से सेपरेट होना शुरू हो गया है। बस अब क्या करना है आपको इस स्टेज पे ना जो हमने palak पीस के रखा था ना वो आपको ना यहाँ पे ऐड कर देना है। तो चलिए जी यहाँ पे palak ऐड कर देते हैं। अब palak ऐड करने के बाद ना आपको बहुत ही अच्छे से सबसे पहले जो आपने ये मसाले भुने हैं ना उसके साथ ना अभी आपको ना palak को बहुत ही अच्छे से ना मिक्स कर लेना है। अच्छा जी मैंने हाई फ्लेम पर ही पूरा प्रोसेस कर रही हूँ। बस यहाँ पे जब मैंने कर्ड ऐड किया था ना दही, तब मैंने गैस की फ्लेम को लो कर दिया था और उसको भूनते टाइम मैंने गैस का फ्लेम फिर हाई कर लिया था। तो देखिए मसाले के साथ ना आपको palak को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अभी आपको थोड़ा सा ना इसमें पानी ऐड करना है, ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है, बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करना है और लीड से कवर कर देना है और यहाँ दो मिनट तक हाई फ्लेम पे आपको बना लेना है।
तो देखिए दो मिनट ना यहाँ हो चुके थे। अब मैंने यहाँ palak को भूनना है। अब यहाँ पे आपको ना बहुत ही टाइम दे के palak को भूनना है, यानी कि चार से पाँच मिनट तक ना अच्छे से palak को भून लेगा। जितना अच्छा आपका palak यहाँ पे भूना होगा ना, उतना ही ना टेस्टी आपके यहाँ egg curry बन के रेडी होगी। तो देखिए palak बहुत ही अच्छे से यहाँ भून चुका था। अब मैंने यहाँ ना अंडे ऐड कर दिए हैं। अंडे ऐड करने के बाद भी ना मैं इसको भूनूँगी। तीन से चार मिनट ना मैं इसको और अच्छे से भूनूँगी। palak हमारा जब भुनता रहता है ना तो उसकी क्वांटिटी जो है वो कम होती रहती है, इसकी पहचान है अच्छा भुनने की। तो palak को अच्छे से भून लिया है, आधा चम्मच मैंने इसमें ऐड कर दिया है गरम मसाला, आधा चम्मच ही मैंने इसमें ऐड किया है ज़ीरा, यानी यहाँ पे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर ऐड किया है। दो चम्मच के करीब कस्तूरी मेथी को क्रश करके वो मैंने ऐड कर दी है। अब इसे भी ऐड करने के बाद मैं बहुत ही अच्छे से और इसको भून लेती हूँ। तो यहाँ सारा खेल जो है ना इसके टेस्ट का वो उसकी भुनाई का है। बहुत ही अच्छे से भूनिएगा, वैसे ये ना एकदम ड्राई ड्राई बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मैं इसमें ना थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी। तो आप चाहें तो बिल्कुल इसे भुना भुना भी रख सकते हैं या आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ना आधा गिलास के करीब पानी इसमें ऐड किया है। अब क्या करना है आपको ना इसमें एक बॉयल ले लेना है। हमारा palak पहले से भुना हुआ है, अंडे ऑलरेडी बने हुए हैं, उबले हुए हैं, तो यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, सिर्फ palak को हमें यहाँ पे जो है एक बॉयल ले लेना है इसमें। तो जब तक इसमें बॉयल आता है तो चलिए जी हम इसका एक तड़का रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है, तकरीबन तीन से चार चम्मच ऑयल लिया है और यहाँ लहसुन मैंने ज़्यादा कट किया है। अगर आपको ज़्यादा पसंद नहीं है तो आप अपने हिसाब से थोड़ा कर सकते हैं, लेकिन यहाँ lehsuni palak बना रहे हैं हम, तो लहसुन इसमें अच्छा खासा जाता है और इसका टेस्ट भी ना बहुत ही अच्छा आता है लहसुन का। तो चलिए जी लहसुन मैंने ऐड कर दिया है। अब इसको हमें ना अच्छे से ब्राउन करना है, मतलब थोड़ा सा इसका कलर चेंज करेंगे, एकदम ब्लैक ब्लैक भी हम यहाँ पे लहसुन का नहीं करेंगे क्योंकि बिल्कुल ब्लैक ब्लैक हो जाता है तो फिर उसका ना इतना बढ़िया टेस्ट नहीं आता है। अब यहाँ मैंने तीन जो है वो लाल मिर्च भी ऐड कर दी है, पहले मैंने ऐड नहीं की थी क्योंकि मिर्च हमारी ना एकदम जल जाती है, तो इसलिए मिर्च को ना बाद में ही ऐड करें। तो चलिए जी गैस को हम यहाँ बंद कर देते हैं और तड़का हमारा बिल्कुल रेडी है। हम इसको इसके अंदर पोर कर देते हैं। देखिए जी कितना टेम्पटिंग दिख रहा है। आई होप आपको ये मेरी ये रेसिपी पसंद आए। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, फैमिली एंड फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। तो देखिए जी यहाँ पे मज़ेदार हमारी anda palak curry बनके हो चुकी है रेडी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, टेम्पटिंग, mouth-watering दिख रही है यहाँ पे हमारी डिश। अच्छा, आप इसे सर्व कर सकते हैं रोटी के साथ, चपाती के साथ, पराठे के साथ, सबके साथ बहुत ही अच्छी लगती है। और हमने ना इसे राइस के साथ भी इंजॉय किया था और बहुत ही टेस्टी लग रही थी। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।